हेलो english लर्नर्स, तो कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आप देख रहे हैं speakrealenglish। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं english में I am busy बोलने के कई तरीके। तो देखते रहिए इस वीडियो को एंड तक और आपको कुछ ज़रूर नया सीखने को मिलेगा। तो इसके साथ शुरू करते हैं आज का अपना लेसन। तो देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर वन और ये है I've got a lot to do. I've got a lot to do. और इसका मतलब होता है मेरे पास करने को बहुत कुछ है, और क्योंकि मेरे पास करने को बहुत कुछ है तो इसलिए मैं बिज़ी हूँ। इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर टू और ये है I am tied up. I am tied up. और इसका हिंदी में मीनिंग होता है मैं बंधा हुआ हूँ। लेकिन बंधा हुआ हूँ का ये मतलब नहीं है कि मैं रस्सी से बंधा हुआ हूँ। इसका मतलब ये है कि मेरे पास बहुत सारा काम है और मैं इस काम से बंधा हुआ हूँ और इस तरह से मैं बिज़ी हूँ। इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर थ्री और ये है there is a lot going on. There is a lot going on. इसका मतलब होता है बहुत कुछ चल रहा है। बहुत कुछ चल रहा है का मतलब कि ऐसे बहुत सारे काम हैं जो अभी पूरे नहीं हुए हैं, वो चल रहे हैं और मुझे उन्हें पूरा करना है और इसलिए मैं बिज़ी हूँ। इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर फोर और ये है I am up to my ears. I am up to my ears. और इसका हिंदी मीनिंग होता है मैं अपने कानों तक काम में डूबा हुआ हूँ। तो जब आपके पास बहुत सारा काम होता है, बहुत ज़्यादा काम होता है, तो तब आप इसे यूज़ कर सकते हैं कि I am up to my ears. इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर फाइव और ये है I am swamped. I am swamped. और अगर बात करें इसके हिंदी मीनिंग की तो स्वैम्प्ड का मतलब होता है कीचड़ में डूबना, लेकिन यहाँ पे स्वैम्प्ड का मतलब है काम में डूबना, क्योंकि यहाँ पे कीचड़ में डूबने की तुलना काम में डूबने से की गई है। तो इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा मैं काम में डूबा हुआ हूँ। मतलब मेरे पास बहुत सारा काम है और मुझे उसे पूरा करना है और मैं बिज़ी हूँ। इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर सिक्स और ये है my plate is full. My plate is full. यहाँ पे माई प्लेट इज़ फुल का मतलब ये नहीं है कि मेरी प्लेट खाने से भरी हुई है। इसका मतलब ये है कि मेरे पास बहुत सारा काम है और इस काम से मेरी प्लेट भरी हुई है। तो कुल मिलाकर इसका मतलब ये है कि मेरे पास बहुत सारा काम है जो कि मुझे करना है और इसलिए मैं बिज़ी हूँ।
इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर सेवन और ये है I am buried with work. I am buried with work. और इसका मतलब होगा मैं काम से दबा हुआ हूँ। तो जब आपके पास बहुत सारा काम होता है, बहुत ज़्यादा काम होता है, तब आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर एट और ये है I am overwhelmed with work. I am overwhelmed with work. यहाँ पे विद वर्क में ब्रैकेट लगा हुआ है, इसका मतलब ये है कि आप इस सेंटेंस के लास्ट में विद वर्क का यूज़ कर भी सकते हैं और नहीं भी, वो आपके ऊपर बात है। यानी आप केवल इतना भी कह सकते हैं कि I am overwhelmed और इसका मतलब ये हो जाएगा कि मेरे पास बहुत ज़्यादा काम है। इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर नाइन और ये है I am behind on my work. I am behind on my work. और इसका हिंदी मीनिंग होगा मेरा बहुत काम छूटा हुआ है जो कि मुझे पूरा करना होगा। इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर टेन और ये है I am so busy that I can't even breath. I am so busy that I can't even breath. और इसका हिंदी मीनिंग ये होगा कि मैं इतना व्यस्त हूँ कि मेरे पास सांस लेने की भी फुर्सत नहीं है। इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर इलेवन और ये है I am as busy as a bee. I am as busy as a bee. और इसका हिंदी मीनिंग होगा मैं इतना बिजी हूँ जितना एक मधुमक्खी रहती है। आपने मधुमक्खी को देखा होगा, वो दिन भर शहद बनाने में बिजी रहती है और कहीं भी टिकती नहीं है। तो इसीलिए कहा गया है I am as busy as a bee. इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर ट्वेल्व और ये है I've got a lot on the go. I've got a lot on the go. इसका हिंदी मीनिंग होगा मेरे पास बहुत काम है और मैं बहुत व्यस्त हूँ, यानी बहुत बिजी हूँ। तो इसका यूज़ आप तब करेंगे जब आपके पास बहुत ज़्यादा काम होता है और आप उस काम को कर रहे होते हैं, तो उस समय आप कह सकते हैं कि I have got a lot on the go. इसके बाद अब देखते हैं आज का सेंटेंस नंबर थर्टीन और ये है I am slammed. I am slammed. और इसका हिंदी मीनिंग होगा मैं काम से परेशान हूँ। यानी जब आपके पास बहुत ज़्यादा काम हो जाता है और आप काम से परेशान हो जाते हैं तो तब आप इसे कह सकते हैं।
तो इंग्लिश लर्नर्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कर दीजिए। इस यूट्यूब चैनल को आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe कर दीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली फ्यूचर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टाइम पर मिलती रहे।